Hello friends, welcome to A24 Knowledge official YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे ECIL Electronics Corporation of India Limited की न्यू रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन के बारे में, इसकी Eligibility कंडीशंस के बारे में और कौन-कौन इसको अप्लाई कर सकता है इसके बारे में हम बात करेंगे इस वीडियो में। तो फ्रेंड्स सबसे पहले बात करते हैं इसके ऑफिशियल नोटिफिकेशन पर। तो फ्रेंड्स यहाँ पर जो ये वैकेंसी है ये फ्रेंड्स आपके कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पर रहेगी, जो कि फ्रेंड्स पीरियड रहेगा आपका एक साल का। और ये जो पीरियड है ये बढ़ सकता है, मतलब जो आपकी जॉब है ये बढ़ सकती है अगर इनका जो प्रोजेक्ट है और रिक्वायरमेंट है वो ज़्यादा होती है तो। यहाँ पर फ्रेंड्स आपको जो एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट है वो आपको इसमें मिल जाएगा, जो कि आपके फर्दर इसी कंपनी की वैकेंसीज में या फिर किसी अदर कंपनी की वैकेंसी में आपको सहायता करेगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पर जो ये वैकेंसी है ये आपके टेक्निकल ऑफिसर पोस्ट के लिए है, जहाँ पर 12 पोस्ट आपकी निकाली गई है। और यहाँ पर फ्रेंड्स जो आपसे पोस्ट क्वालिफिकेशन एक्सपीरियंस मांगा है वो एक साल का मांगा है। 31/5/2020 को आपका जो ये एक्सपीरियंस है काउंट होगा। 31/5/2020 को ही आपकी अपर एज काउंट होने वाली है, जो कि यहाँ पर 30 साल रखी गई है। और साथ में आपकी जो मंथली Salary है वो तेईस हज़ार रुपये यहाँ पर रहेगी। अगर बात करें कैटेगरी वाइज तो फ्रेंड्स यहाँ पर जो छः पोस्ट है वो जनरल कैटेगरी के लिए रिजर्व्ड है, तीन पोस्ट ओबीसी के लिए है, दो पोस्ट एससी के लिए है और एक पोस्ट एसटी कैटेगरी के लिए रहेगी। अब यहाँ पर फ्रेंड्स जो क्वालिफिकेशन है वो a first class engineering degree in computer science engineering. तो कंप्यूटर साइंस इंजीनियरिंग में फ्रेंड्स आपके पास इंजीनियर डिग्री होनी चाहिए, कम से कम 60% मार्क्स आपके एग्रीगेट, मतलब ओवरऑल आपकी जो डिग्री है उसमें आपके 60% मार्क्स होने चाहिए। साथ में एक साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए, जो कि होना चाहिए relevant field of programming language में, जो आपकी आपको यहाँ पर दिया गया है। इसके बाद है मेथड ऑफ सिलेक्शन। तो यहाँ पर फ्रेंड जो सिलेक्शन प्रोसेस है वो रिटन टेस्ट या इंटरव्यू या दोनों ही आपके जैसे भी यहाँ पर इनके अकॉर्डिंग होगा वो आपका लिया जा सकता है। और आगे की जो डेट्स हैं वो आपको बता दी जाएंगी। रिटन टेस्ट जो सेंटर है वो फ्रेंड्स आपका हैदराबाद में ही रखा जाएगा और कोई भी टीए मतलब ट्रेवलिंग अलाउंस आपको नहीं मिलेगा। यहाँ पर जनरल इंस्ट्रक्शंस दिए गए हैं कि आप अपनी जो Eligibility कंडीशंस है फॉर्म को फिल करने से पहले चेक कर लें और उसके बाद इस फॉर्म को फिल करें। ऑनलाइन ही आप इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। प्लेसमेंट आपका ऑल ओवर इंडिया कहीं पर भी किसी भी साइट पर किया जा सकता है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर इस फॉर्म को आप कैसे अप्लाई कर सकते हैं, तो इसके अप्लाई ऑनलाइन का जो लिंक है वो आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा जॉब रास्ता डॉट कॉम पर। वहां पर ही आपको इससे रिलेटेड सभी डिटेल मिल जाएंगी। 1 जून 2020 से 22 जून 2020 तक आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स आपको जो यहाँ पर सेलेक्टेड कैंडिडेट्स हैं उनकी जो लिस्ट है इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर अपलोड कर दी जाएगी और इसके अलावा कोई भी फर्दर कम्युनिकेशन आपसे नहीं किया जाएगा। यहाँ पर फ्रेंड्स जो कैंडिडेट हैं एस सी एस टी के, उनको फ्रेंड्स यहाँ पर जो परसेंटेज है उसमें छूट मिल जाती है, उनको कम से कम 50% मार्क्स यहाँ पर होने चाहिए उनकी बीटेक में। उसके बाद 5 ईयर और का जो एस सी एस टी को एज रिलैक्सेशन है, 3 साल का ओबीसी को और पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट को 10 साल का रिलैक्सेशन जो है वो आपको यहाँ मिल जाता है। और जैसा मैंने आपको बताया 1 जून से 22 जून तक आप इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। रिटन टेस्ट एंड इंटरव्यू कहाँ पर होगा उसकी जानकारी बाद में प्रोवाइड करा दी जाएगी। तो यहाँ पर फ्रेंड्स जो नोटिफिकेशन है इसके बारे में आपको सभी डिटेल बता दी है। अप्लाई ऑनलाइन का जो ये लिंक है वो आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, या फिर आप ECIL की ऑफिशियल वेबसाइट पर भी आ सकते हैं। अप्लाई का आपको यहाँ टैब मिल जाएगा और यहाँ से आप अप्लाई कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स इस वीडियो हमने बात की ECIL की न्यू रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन के बारे में। यदि आपको वीडियो पसंद आया है तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर कीजिए और देखते रहिए A24 knowledge and last thanks for watching.